Hello friends, welcome to A24 Knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Municipal Corporation Chandigarh, जिसमें फ्रेंड्स यहाँ पर स्टाफ पोस्ट के लिए ऑनलाइन आवेदन इनवाइट किए गए हैं और इसका ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे फिल कर सकते हैं इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो वैकेंसी है स्टाफ पोस्ट के लिए, ये आपके 8 अप्रैल 2021 से 3 मई 2021 तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। Last date submission of fees की एसबीआई ब्रांच में वो 5 मई 2021 रहेगी। यहाँ पर फ्रेंड्स जो ये वैकेंसीज हैं इसमें नंबर ऑफ पोस्ट आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा, साथ में किस कैटेगरी में कितने कितनी वैकेंसीज हैं इसकी डिटेल आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर फ्रेंड्स आपको पब्लिक नोटिस, इसके अलावा सिलेक्शन या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया या जनरल इंस्ट्रक्शंस आपको दिए गए हैं, आप यहाँ पर इन नोटिफिकेशन को पढ़ सकते हैं। अब यहाँ पर आपको आपकी एज लिमिट, साथ में आपका एसेंशियल क्वालिफिकेशन, यहाँ पर फ्रेंड्स आपको जो ग्रुप की वैकेंसी है, पे मैट्रिक्स क्या रहेगा, वो सारी जानकारी साथ में सिलेक्शन क्राइटेरिया आपको यहाँ पर दिया गया है। तो आप यहाँ पर डिटेल वाइज यहाँ पर जो वैकेंसीज है उसको चेक कर सकते हैं। जिस पोस्ट के लिए आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आपको एक ऑनलाइन फॉर्म एंड लॉगिन का ऑप्शन मिलता है, तो आप यहाँ पर ऑनलाइन फॉर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर फ्रेंड्स सबसे पहले आपसे पूछा जाएगा कैटेगरी के बारे में, जनरल, ओबीसी, एससी कौन सी कैटेगरी है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप ईडब्ल्यूएस में आते हैं तो यस या नो आप यहाँ करेंगे। इसके बाद आपकी बेसिक जानकारी या पर्सनल डिटेल्स हैं, जिसमें आपको सबसे पहले आपका नाम, इसके बाद आपको आपका फादर नेम और इसके बाद आपको यहाँ पर मदर नेम देना होगा। ये देने के बाद आपसे पूछा जाएगा एक्स सर्विसमैन के बारे में, अगर आप सेल्फ हैं या फिर लाइनर डिसेंडेंट हैं तो आप इनमें से सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो आप नो करेंगे। इसके बाद मैरिटल स्टेटस आपका क्या है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। पीएच कैंडिडेट अगर आप हैं जो कि विजुअली डिसेबल्ड रहेगा, आपकी परसेंटेज ऑफ डिसेबिलिटी आपको स्क्राइब चाहिए या नहीं चाहिए वो आप बता सकते हैं, नहीं तो आप इसमें नो करेंगे। आपकी नेशनलिटी क्या है, इसके बाद कोई भी विजिबल आइडेंटिफिकेशन मार्क, कोई भी कट का निशान, कोई मोल, कोई बर्न का निशान, जो भी आपके चेहरे, हाथ, पैर पर जो भी विजिबल हो वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। नहीं है या फिर आप नहीं देना चाहते तो आप नो मार्क की एंट्री कर सकते हैं। अगर आप पहले से वर्किंग है चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन में तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं और अपनी जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं। आपका जेंडर आपको सेलेक्ट करना है, आपका डीओबी डेट ऑफ बर्थ आपको सेलेक्ट करना होगा। तो ये कैलेंडर आपको दिया गया है, आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपकी मेल आईडी और आपका जो मोबाइल नंबर है वो आपको एंटर करना होगा। तो आपकी जो भी मेल आईडी है और जो भी मोबाइल नंबर है वो बिल्कुल एक्टिव होना चाहिए, जो कि आप यहाँ पर फिल करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स दिए गए नेक्स्ट स्टेप पर आप क्लिक करने वाले हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको आपका रजिस्ट्रेशन नंबर एंड पासवर्ड आपको मिल जाएगा, आप उसे कॉपी पेस्ट कर सकते हैं या फिर उसे नोट डाउन कर सकते हैं। और इसके बाद आपको कंप्लीट फॉर्म पर क्लिक करना है और इसके बाद आप अपने डैशबोर्ड पर लॉगिन हो जाएंगे।
डैशबोर्ड पर लॉगिन होने के बाद यहाँ पर है पोस्ट का नाम, तो आप जो भी पोस्ट के लिए एप्लीकेबल है तो आपको मल्टीपल पोस्ट यहाँ पर देखने को मिल जाती है। आप अपने अकॉर्डिंग उस पोस्ट को सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपको ऑप्शन मिलेगा ऐड पोस्ट एंड कैटेगरी का, आप इसमें ऐड कर देंगे। ये ऐड होने के बाद फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर पोस्ट आपकी सेलेक्ट हो जाएगी। इसके बाद मान लीजिए आप किसी और पोस्ट के लिए एप्लीकेबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, आपको यहाँ पर और ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। आपके अकॉर्डिंग जो भी ऑप्शन को आप सेलेक्ट करना चाहें वो आप सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद ऐड पोस्ट कैटेगरी पर क्लिक कर देंगे। ये करने के बाद आपको यहाँ पर देखिए नीचे दो पोस्ट यहाँ पर देखने को मिल गई। ऐसे ही आप चाहें तो एक या दो आप जैसे भी करना चाहें वो आप ऐड करें। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप पर आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपका जो ये क्वालिफिकेशन सेक्शन है ये ओपन हो जाएगा और क्वालिफिकेशन सेक्शन को फिल करने से पहले जैसे मैंने कहा इसका जो ऑनलाइन नोटिफिकेशन है उसको आप ध्यान से ज़रूर पढ़ें। जो भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मांगा है वो आपको देना होगा। सबसे पहले आप मैट्रिक की, इसके बाद आपको यहाँ पर जो डिटेल्स है वो आप ऐड कर सकते हैं और इसके लिए सबसे पहले मैट्रिक सेलेक्ट कीजिए। यहाँ पर आपका ईयर ऑफ पासिंग आपको देना होगा। इसके बाद आपका बोर्ड या यूनिवर्सिटी कहाँ से आपने इसको पास किया है, मार्क्स ऑब्टेन कितने नंबर्स आपने गेन किए हैं और कितने में से गेन किए हैं ये आपको फिल करना है और ऐड क्वालिफिकेशन कर देना है। इसके बाद आपकी जो क्वालिफिकेशन है नीचे आपके ऐड हो जाएगी। ऐसे ही अब आपको टेन प्लस टू की एंट्री करनी है। यहाँ पर सेम आपको आपका पासिंग ईयर, आपका बोर्ड का नाम, इसके बाद मार्क्स ऑब्टेन और यहाँ पर आपके टोटल मार्क्स आप एंटर कर देंगे। इसके बाद टेंथ एंड ट्वेल्थ की एंट्री करने के बाद अब आपके पास ऑप्शंस हैं जैसे डिप्लोमा का, ग्रेजुएशन का, सर्टिफिकेट कोर्स, पटवारी एग्जामिनेशन के लिए, पोस्ट ग्रेजुएशन, आप यहाँ पर मल्टीपल ऑप्शंस को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर बस ये ध्यान रखिएगा जो भी वो पोस्ट आप सेलेक्ट करते हैं उस पोस्ट की जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो आप फुलफिल करते हैं तो ही आप उस फॉर्म के लिए आप, आप एप्लीकेबल हो पाएंगे। तो यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग डिटेल्स को आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। क्वालिफिकेशन में फ्रेंड्स आप यहाँ पर जैसे जैसे ऐड करते जाएंगे आपको डिटेल्स यहाँ मिलती जाएंगी। आप चाहें जितनी भी क्वालिफिकेशन को यहाँ पर ऐड कर सकते हैं और उसके बाद आप नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स आपसे पूछा जाएगा कि आप जो एजुकेशन या अदर क्वालिफिकेशन है एडवर्टाइजमेंट के अकॉर्डिंग वो आप फुलफिल करते हैं, आपको कंप्यूटर की नॉलेज है, प्रोफेंसी है, कंप्यूटर ऑफ नॉलेज है या डीईओ का आपके पास जो नॉलेज होनी चाहिए वो आपके पास है या नहीं है, वो आप जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं। इसके बाद आप नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स आएगा आपका एड्रेस सेक्शन। तो आपका देखिए जो भी पूरा एड्रेस है, जो भी आप लिखते हैं अपने एड्रेस में वो आप अपने अकॉर्डिंग लिखेंगे। तो यहाँ पर कुछ ऐसा बताने को नहीं है। आपकी सिटी, आपका पिन कोड और आपका स्टेट वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। और ये सेलेक्ट करने के बाद आपका अगर परमानेंट एंड कॉरेस्पॉन्डेंस सेम है आप सेम एंट्री कीजिए, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री भी यहाँ पर कर सकते हैं। तो ये आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर फिल कर देंगे। इसके बाद है आपका यहाँ पर परमानेंट आपका स्टेट, तो आप यहाँ पर उसको भी सेलेक्ट कर लेंगे। आपका photograph and signature JPG format में अपलोड करना है और 100 केबी से कम इसका साइज होना चाहिए। तो आप ब्राउज पर क्लिक करेंगे, फाइल को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर अपलोड कर देंगे।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर फोटो एंड साइन अपलोड करने के बाद आपको देखिए जो प्रीव्यू है वो देखने को मिल जाएगा। प्रीव्यू देखने के बाद आप नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद है आपका डिक्लेरेशन। तो यहाँ पर फ्रेंड्स सबसे पहले जो ये प्रीव्यू है इसको आप ध्यान से चेक करेंगे, रीड करेंगे और ध्यान से पढ़ेंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स जो भी डिटेल्स आपसे मांगी गई हैं, जो जो ऑप्शंस आप अपने जो भी पोस्ट सेलेक्ट करेंगे उसके अकॉर्डिंग आपको देखने को मिलेंगे और उसके अकॉर्डिंग ही आप येस या नो करेंगे। एक एक डिटेल्स को चेक कीजिए, इसके बाद यहाँ से एग्री कीजिए। अगर आपको लगता है कि कोई गलती हो गई है, आप उस गलती को सही करना चाहते हैं, एडिट करना चाहते हैं, एडिट फॉर्म पर आप क्लिक करेंगे। अगर आपको लगता है कोई गलती नहीं है, आपने बिल्कुल फॉर्म को सही फिल किया है, उस कंडीशन में आप यहाँ से इसे सबमिट कर सकते हैं। सबमिट करने के बाद फ्रेंड्स देखिए आपका फॉर्म यहाँ पर कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट स्टेप है आपका डिपॉजिट फीस, जो कि आप बैंक में जमा करवाएंगे। और यहाँ पर फ्रेंड्स जब अपनी फीस आप जमा करवा देंगे तो वो 48 आवर्स बाद आपको दोबारा से लॉगिन करना होगा यहाँ से। और लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पर जो स्टेटस है वो भी आपको यहाँ पर कंप्लीट मिलेगा। स्टेटस कंप्लीट होने के बाद जैसे ही ग्रीन कलर का होगा, लास्ट स्टेप जो है आपके फॉर्म प्रिंट आउट का, वो आप निकाल कर अपने पास रख पाएंगे। तो सबसे पहले बैंक की जो पे स्लिप है या चालान है वो अपना प्रिंट आउट जरूर निकाल कर अपने पास रखें और बैंक जाकर इसको जमा करवा दें। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपके सामने देखिए जो चालान है वो आपके सामने ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको reference number, candidate name, date of birth और आपको यहाँ पर कितने कितने रुपए आप जमा करवा रहे हैं, कितने का नोट है वो आपको यहाँ पर उसकी संख्या लिखनी होगी। टोटल चार्ज आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर जो ये आपके साथ कॉपी है ये कैंडिडेट कॉपी है, ये फ्रेंड्स आपके बैंक अपने पास रख लेगा और ये बाद में डिपार्टमेंट के पास जाएगी। जब भी वो आपसे मांगेंगे तो ये आपको वापस घर लेकर आना है और ऑटोमेटिक वहाँ पर ये अपडेट कर दिया जाएगा। जैसे ही जानकारी अपडेट होगी उसके बाद फ्रेंड्स आपका जो ये फॉर्म है वो फाइनली आप इसका प्रिंट आउट निकालकर अपने पास रख पाएंगे। आपको बस करना क्या है, प्रिंट आउट लेने के बाद बैंक जाना है, पैसे जमा करवाने हैं और बाद में आप यहां से लॉगिन कर सकते हैं अपने लॉगिन आईडी एंड पासवर्ड के थ्रू। तो यहां पर फ्रेंड्स मैंने आपको सारी जानकारी प्रोवाइड कर दी है, कैसे आप इसमें आवेदन कर सकते हैं, क्या क्या स्टेप आपको फॉलो करने हैं, इन सभी बातों के बारे में। बाकी की जानकारी आप jobrasta डॉट कॉम पर जाकर चेक कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.